लड़कों को आकर्षित कर रहे हैं युवाओं को, अब वो उस पर लाइन मार रहे हैं, लाइन नहीं मिला तो एसिड अटैक हो रहा है, रेप केस हो रहा है।
हम्म। पार्ट पे लेकर गाना गा रही है तो कितना ब- कितना
बिल्कुल बिल्कुल।
गलत,
घृणित होने वाला शब्द अगर
अरे यह घृणित है, घृणित, इसी कहते हैं।
बहुत बहुत गलत है अब भोजपुरी इंडस्ट्री को, नहीं तो ये लोग ऐसे ही आपस में कुत्ता बिल्ली जो देखो सब लड़ रहे हैं आपस में, वो ओने वो खेसारी ओने पवन ओने तान।
हाँ, लेकिन कहीं ना कहीं हमें तो आप शर्मसार कर दिए, ये हर लेवल पे शर्मसार करता है, तो इस पे रुकावट होनी चाहिए, जिसके लिए महिला विकास मंच इमीडिएटली
बहुत टैलेंट है
हम्म।
हम लोग
tanya Jha, सबको चिट्ठियां जाएंगी अगले एक हफ्ते में, सैकड़ों चिट्ठियां जाएंगी इस विभाग में और सब महिला विकास मंच की तरफ से जाएंगी। सेंसर बोर्ड लाना बहुत जरूरी है, महिला हो या पुरुष।
जो सिंगर हो ना,
हाँ
हम्म।
इनके लिए प्रावधान होना चाहिए। जैसे हम लोग बोलते हैं कि चोर को ले गए और दो साल की सजा, एक साल, इ, इस
हम्म। हम्म।
नहीं, मैंने रोड पे खड़े होके लीफलेट बांटा है तो
तरह की महिला
हम्म।
अपने बच्चों को दूध पिलाया है, वो दिन मैंने देखा है। तो क्या मैं नंगा रोड पे नाच करके अपना जिस फरामोशी करके कमाने लगती, बहुत पैसा हो जाता एक ही दिन रात में, लेकिन मैंने लीफलेट बांटा।
हम्म। हम्म। हम्म।
पाँव पाँव पसारिए जैती लंबी सौर, ये जो सुना है ना आपने,
हम्म। हम्म।
हम्म।
ये इन्हीं सब लोगों के लिए बना हुआ है।
अच्छा।
मतलब
गा के ही तुम पचास हज़ार रुपये कमा सकती हो और तुम्हारा क्या ईएमआई वगैरह की बात कर रही थी, चार चक्का है तो दो चक्का है, तो अगर हमारी हैसियत दो ही चक्के पे चलने लायक है तो हम अपने
हम्म। हम्म। नमस्कार दोस्तों, देखिए हम पटना में मौजूद हैं। हमारे साथ में महिला विकास मंच की राष्ट्रीय संरक्षक veena manvi जी हैं और उनके साथ ही उनके साथ ही मैडम, अ, क्या नाम है आपका?
अरुणिमा।
अरुणिमा, अरुणिमा मैम है हमारे साथ में। देखिए बात कर ले भोजपुरी में, भोजपुरी में बात कर ले तो tanya Jha और तूफानी लाल के बीच में जो विवाद है वो अश्लील गाने को लेकर ले है। लेकिन हम लोग प्रयास करते हैं कि अश्लील गाना नहीं परोसा जाए, अश्लील गाना नहीं बजे, अश्लील गाना गायक नहीं गाए। सही गानों को भी गा के प्रेजेंट किया जाता है समाज में। सही चीज़ों को सही मायने में अगर रखेंगे तो समाज ये भी एक्सेप्ट करेगा। ये नहीं कि स्टार बनने के लिए आप अश्लील गाना ही गाएंगे। tanya Jha का बयान आया, हमारा इंटरव्यू आप जाकर देख सकते हैं। tanya Jha बोल रही हैं कि पचास हज़ार रुपया हमको दीजिए, हम अश्लील गाना नहीं गाएंगे। जरा समझिएगा, हम बात करने का प्रयास करें, खास करके महिला से, महिला केस से ताल्लुकात रखती हैं मीना मैडम, हम उनसे बात करेंगे कि अब जो है ये भी हो गया है कि अब महिलाओं के ऊपर जो गाना बजता है, आप तो बहुत चिल्लाती हैं कि महिला, महिला को कहीं ना अपमानित करने वाला लोग आप, अपमान कर रहे हैं, महिला को लेकर नाम लेकर गाना गाते हैं, आप महिला ही गा रही है इस तरह से, उसको क्या कहेंगे आप?
देखिए, महिला गा रही है, मैंने tanya Jha के साथ बहुत सारे इंटरव्यूज़ भी देखे हैं, मैंने गाने भी स्पेशली सुनना पड़ा, कहीं ना कहीं एक फॉलो मेरा भी चला गया होगा वो दस मिलियन में, कि आखिर इतना क्या र्यूमर उड़ रहा है।
हम्म, हम्म, जी, जी।
तो अश्लीलता महिला गाय या पुरुष, उस पर रोक लगाना है। अभी जैसे आपको खबर मिली होगी कि महिला विकास मंच जो है कल ही निर्णय ली है कि हम अपने लेटर हेड पे एक दिन में सौ चिट्ठियां पूरे बिहार से गिराएंगे और सेंसर बोर्ड अब भोजपुरी बहुत हो गया, ये गा रहा है वो गा रहा है, ये सब तमाशा खूब चलता है। तो अब सब सबसे बड़ी बात है इसका निवारण क्या है, हम निवारण पे बात करें।
हम्म, हम्म, हम्म,
रही बात tanya Jha की, tanya Jha ने आपसे कहा कि हमको पचास हज़ार रुपया महीना जो दे देगा हम गाना छोड़ देंगे, तो उस बच्ची के लिए मेरा ये संदेश है, मेरी बेटी समान है वो, मैं ये बोलूँगी कि बाबू क्या अश्लील गा के ही तुम पचास हज़ार रुपये कमा सकती हो, और तुम्हारा क्या ईएमआई वगैरह की बात कर रही थी, चार चक्का है तो दो चक्का है, तो अगर हमारी हैसियत दो ही चक्के पे चलने लायक है तो हम अपने जीवन में इतना एम्बिशियस क्यों हो जाएं कि एम्बिशियस होना चाहिए लेकिन गलत दिशा में नहीं होनी चाहिए।
हम्म, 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 हम्म। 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 हम्म।
अब नहीं पूरा होगा तो कटोरा लेके भीख मांगो तब, जैसे मैं अभी मैडम ने बोल दिया
हम्म।
इन्हीं के लिए बना,
अश्लील अश
नहीं, वो हाँ, हाँ।
इन्हीं के लिए ये बना हुआ है। जैती तैती पाँव पाँव पसारिए जैती लंबी सौर, ये जो सुना है ना आपने,
हम्म। हम्म।
हम्म।
ये इन्हीं सब लोगों के लिए बना हुआ है।
अच्छा।
मतलब अगर फिर तो ये जो डकैती डालते हैं एक दिन में अच्छा पैसा कमाने के लिए, ये सही है।
हाँ। हाँ।
ये जो आगे आगे बढ़ते हैं, मोबाइल छीन लेते हैं, खरीदना नहीं पड़ेगा, उनको ज़रूरत थी मोबाइल की, तो भाई कैसे करेंगे, तो छीन लिए, फिर ये सही है।
हम्म। हम्म।
भाई तुम किस चीज़ की को तुम बढ़ावा देने की ऐसी टिप्पणियाँ जो करते हैं कि हमें पचास हज़ार रुपया दे दीजिए, क्यों चाहिए आपको?
हम्म। हम्म।
आपके जीवन, आप जिस विधा में उसमें आप इतने कुशल हो जाइए कि लोग जो आप पे टिप्पणी कर रहे हैं आपका पैर छुएं। आप संगीत कला को इतनी इज्जत, संगीत एक इतनी अच्छी कला है जिसको लोग इतना, जहाँ हम लोग आम टीचर को ज़रूरी नहीं है लोग पैर छूते हैं, लेकिन ये संगीत और नृत्य ऐसी कला है कि जिसमें शिक्षक को आज भी लोग चरण छूते हैं। तो इस विधा में आओ ना, ये क्या कर रही हो?
देखिए मैडम, मैडम थोड़ा सा रुकना चाहेंगे। tanya Jha, tanya Jha ये भी बोल रही हैं कि हमने जितना स्ट्रगल किया, इस स्ट्रगल में बहुत सारे, बहुत सारी बात आया उसमें कि हमको, अ, जो है मैनेज करने के लिए किसी के बेड तक आना पड़ेगा, वो मैंने नहीं किया। अपने स्वर, अपने स्वर पे रहा, अपने आवाज़ पे रहा, अपने काम पे विश्वास किया। तो काम पे विश्वास करने का मतलब ये नहीं होता है कि आप अश्लील गाएं।
मैंने देखा है कि उस बच्ची ने स्ट्रगल किया, उसने बुरे वक्त देखे। अब एक बात बताइए, आपको एक सौ एग्जाम्पल इसी पटना शहर में मैं ऐसी महिलाओं का दे दूंगी जिनके पास सुबह खाना नहीं होता था और अरे दूसरे का क्या दूं, मेरे कहानी पे आ जाइए ना।
हम्म।
मैंने रोड पे खड़े होके लीफलेट बांटा है तो अपने बच्चों को दूध पिलाया है, वो दिन मैंने देखा है।
हम्म।
तो क्या मैं नंगा रोड पे नाच करके अपना जिस्म फरामोशी करके कमाने लगती, बहुत पैसा हो जाता एक ही दिन रात में, लेकिन मैंने लीफलेट बांटना ज़्यादा अच्छा समझा और मुकाम हासिल किया और आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हो।
हम्म। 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 जी।
तो ये अपनी अपनी सोच दर्शाती है। हम अश्लीलता परोस के कमा रहे हैं या हम अच्छे संस्कार के साथ अपना मेहनत करके कमा रहे हैं, तो ये चीज़ महिलाओं को तो सोचना पड़ेगा।
आप गाना, गाना, अ, क्लिक किए हैं, गाना सुन सकते हैं, क्या प्रभाव पड़ता होगा? आप, आप अगर ऑटो में बैठती हैं तो आप, आप बोल देंगे कि ऑटो वाला के बंद कर दीजिए गाना, लेकिन गाना अगर इस तरह का आप तो क्लिक की हैं, आप जरा समझ सकते हैं गाने के।
मैंने बोला सब कनेक्टेड है, लिखने वाला किसी ने लिखा, कलम से लिखी, उसके बाद उस सिंगर ने, दो सिंगर ने मिलके गाया, लड़का लड़की ने।
हम्म। हम्म।
उस गंदे गाने पे आजकल की कुंवारी कुंवारी टीनेजर्स लड़कियां छोटे छोटे कपड़े पहन के रील्स बना रही हैं।
हम्म।
रील्स लड़कों को आकर्षित कर रहे हैं युवाओं को।
हम्म।
अब वो उस पर लाइन मार रहे हैं, लाइन नहीं मिला तो एसिड अटैक हो रहा है, रेप केस हो रहा है, ये सब सब कनेक्टेड है।
हम्म।
गंदा यहाँ से उठा लेकिन वहाँ जाके वो रेप केस में बदल जा रहा है वो गाना। बहुत केसेस में ऐसे हो रहा है ना।
नहीं, ऐसी महिला को दंडित
हाँ,
ये गाने गाने से साइड इफ़ेक्ट पड़ रहा है समाज को कहीं ना कहीं।
करना चाहिए। नहीं, नहीं, दंडित करना चाहिए। ऐसी कोई भी जो सिंगर हो ना, इनके लिए प्रावधान होना चाहिए।
कोई महिला हो या पुरुष, हाँ
जैसे हम लोग बोलते हैं कि चोर को ले गए और दो साल की सजा, एक साल, इस तरह की
हम्म। हम्म।
नहीं, सेंसर बोर्ड को लाना पड़ेगा, बहुत मुश्किल है
महिलाओं को भी एकदम बिल्कुल होना चाहिए।
हम्म।
ये।
इसमें आज आप बोलिए कि हम लोग क्या कहते हैं, सरस्वती पूजा क्यों करते हैं?
हम्म। हम्म।
जो शिक्षा से है ना रिलेटेड, सरस्वती, हाँ, आप चलिए उनका जब भसान होता है, आप
हम्म। हम्म।
शर्म आ जाती है।
वहाँ पे आप सरस्वती, पहले क्या था, हम लोग जाते थे माता को सीधे प्रणाम करते थे, आज वहाँ खड़े नहीं हो सकते हैं। जो बिल्कुल जो
वहाँ भी अश्लील गाना बज रहा है।
भसान
भसान करते हैं, सबसे पहले तो बहिष्कार वो भी होना चाहिए, एक भी इस तरह का सॉन्ग बजना नहीं चाहिए, लोगों को भी बहिष्कार करना चाहिए।
ये तो प्रशासन का मामला, इस पे कंट्रोल किया जा सकता है।
यहाँ तो भाई, यहाँ तो हर कोई को हम बोलते हैं, पहले तो वो पूजा ना करें जिनको शिक्षा से कोई मतलब नहीं हो, ये भी होना चाहिए।
हम्म।
वो वही लोग पूजा करते हैं जो इस चीज़ को बढ़ावा देते हैं। वहाँ एक ग्रामीण परिवेश में अगर हो रहा है, वहाँ से कोई लड़की गुजरी, कैसे जाएगी?
हम्म।
अरे वो अपने पढ़ने कुछ सामान लाना उसके लिए नहीं जा सकती है। हम लोग गाड़ी में रहते हैं, अगर शीशा उतरा जल्दी से चढ़ाते हैं, क्यों हम ये सुन नहीं सकते हैं?
एक महिला अगर एक महिला एक महिला के बॉडी पार्ट पे लेकर गाना गा रही है तो कितना कितना
बिल्कुल बिल्कुल,
गलत,
घृणित होने वाला शब्द अगर
अरे ये घृणित है, घृणित इसी कहते हैं, बता रहे हैं कि हम लोग ऐसा हो जाता है।
बहुत बहुत गलत हो रहा है।
आप बता रहे हैं हमें तो कोई कुछ नहीं कर सकता, हम गाड़ी से चल रहे हैं, लेकिन पता है कहाँ प्रताड़ना, प्रताड़ना किस चरम लेवल पे है।
महिला ही महिला की दुश्मन हो जाए।
वो जो लड़के लोग डांस करते हैं, चूंकि वो समझते भी रहते हैं साउंड कि हाँ ये गाना चल रहा है, वो गाड़ी में बैठे लोगों को भी इस तरह से देखते हैं कि हम वही शर्मिंदा होते हैं।
हम्म।
तो भाई ये शर्मिंदा कौन किया? जो गाया, जो सुना वो भी, जो लिखा वो भी, लेकिन कितने प्रताड़ित हम हो रहे हैं।
जो लिखा,
हम महिला सड़क पे चलने लायक नहीं है, अगर हम अवॉइड कर दिए, लेकिन कहीं ना कहीं हमें तो आप शर्मसार कर दिए। ये हर लेवल पे शर्मसार करता है, तो इस पे रुकावट होनी चाहिए, जिसके लिए महिला विकास मंच इमीडिएटली
बहुत टैलेंट है tanya Jha
हम्म।
हम लोग सेंसर बोर्ड के लिए बिल्कुल हम लोग जा रहे हैं।
के पास। हाँ,
मैडम ये मैडम ये मैडम ये कहना चाहेंगे ये कहना ये कहना चाहेंगे अगर ऐसे ऐसे गाना रहा तो कैसी परिस्थितियाँ आ आ सकती है?
टैलेंट है उस बच्ची के पास, वो चाहे नहीं रहेगा। आप आने वाले छः महीने में देखिएगा, महिला विकास मंच बहुत आवाज़ उठाती है हर मामले में।
हम्म।
आने वाले छः महीने में हमारा ये टारगेट रहेगा कि सेंसर बोर्ड हम भोजपुरी सिनेमा में लेके आएंगे और ये करना ही पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
यहाँ के मुख्यमंत्री जी से लेके जितने हमारे आ, कला संस्कृति विभाग मंत्री हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, सबको चिट्ठियाँ जाएंगी। अगले एक हफ्ते में सैकड़ों चिट्ठियाँ जाएंगी इस विभाग में और सब महिला विकास मंच की तरफ से जाएंगी। सेंसर बोर्ड लाना बहुत ज़रूरी हो गया। कब तक ये सब बकौती चलता रहेगा?
हम्म।
कब तक लोग नंगे होते रहेंगे?
जो मन है जिसको है जिसकी बहन बेटी पे गाना गाते हैं जिसको जो गाना गा रहा है।
समाज समाज में अरे बिहार स्टेट के बाहर जाके देख लीजिए, पंजाबी गाने को देख लीजिए, लोग ये तो बाहर साउथ के देख लीजिए, वो लोग से सीखते नहीं हैं आप लोग कुछ
अरे तो
लोग बोल रहे हैं कि नेता से बिहार बदनाम हो रहा है, ऐसे लोग बिहार को बदनाम नहीं कर रहे
सिंगर लोग।
ना ना, बिहार
क्या?
नहीं नहीं, सब कनेक्टेड है नेता से ने, नेता अभिनेता सबसे
नेता से नहीं, ये सबसे ज्यादा बदनाम ये। हाँ, अभिनेता
हाँ,
नेता अभी दोनों से।
अभिनेता बदनाम कर रहे हैं, नेता भी उसी में। अब बता रहे हैं ऐसे ऐसे गाने बजते हैं, कहीं कोई नेता बेचारे थोड़ा बहुत ठुमका लगा दिया, वहाँ नेता बदनाम हो गया।
गए और
भाई ये अभिनेता बदनाम कर दिया नेता को, भाई कभी टिप्पणी तो कर ही देता है ना, उनके जीवन में भी तो यही है।
आप लोग क्या करेंगे? क्या, क्या आप लोग क्या करेंगे वैसे लोगों के लिए क्या करेंगे जो अश्लील गा रहा है, समाज में गलत मैसेज दे रहा है?
नहीं, कुछ नहीं। आपके थ्रू हम आवाज उठा रहे हैं, लगातार लगातार उठा रही है महिला विकास मंच आवाज।
हाँ हाँ
अब कानूनी प्रक्रिया में आएंगे, हर बार आते हैं कोई ना कोई मुद्दे को लेके, इस बार का हमारा मुद्दा ये रहेगा।
हाँ। tanya Jha के प्रति आएगा?
Not Tanya, Bhojpuri industry में सेंसर बोर्ड लाने की मांग करेगी महिला विकास मंच।
अच्छा अच्छा,
लाइए, और ये गाने की इतनी मर्यादा के बाद जो गाएगा वो जेल जाएगा, उसका सब चीज़ खत्म हो जाएगा।
हाँ,
इस तरह के रूल रेगुलेशन है ना,
करियर चौपट होना चाहिए।
हम्म
करियर चौपट हो जाए, इस तरह के रूल रेगुलेशन बनाए, कड़ा नियम लाने की बहुत आवश्यकता है अब भोजपुरी इंडस्ट्री को। नहीं तो ये लोग ऐसे ही आपस में कुत्ता बिल्ली जो देखो सब लड़ रहे हैं आपस में, वो ओने वो खेसारी ओने पवन ओने तान्या एने, अरे भाई चल क्या रहा है ये सब, गंद मचा के रख दिए सबके सब,
हाँ।
हम्म।
एकदम गलत है ये, बहुत गलत है।
चलिए बेहतर, बहुत अच्छा लगा बात करके। देखिए बात सारी सारी जो है प्रश्न का जवाब बखूबी से इन्होंने दिया और बखूबी से देते भी हैं। खास करके महिला महिला को लेकर केसेस था, क्योंकि tanya Jha है कहीं ना कहीं महिला ही है और बात करती है, लोग comment कर देते हैं कि ये मर्द का इनका बोली है, लेकिन हम इस चीज़ को नहीं मानते। एक महिला हम सम्मान करते हैं, लेकिन इस तरह से अगर अश्लील गाना गाते हैं तो कहीं ना कहीं समाज में गलत मैसेज आता है और कहीं ना कहीं गलत इफेक्ट पड़ता है, जिसके कारण बहुत सारी परिस्थितियां महिलाओं के सामने उसको सामना करना पड़ता है, महिलाओं को सामना करना पड़ता है। आपने सुना ही मैडम से जो बातें इन्होंने साफ तौर पे कहा, और खास करके tanya Jha tanya Jha जी को भी सुनना चाहिए और समझना चाहिए कि क्या कुछ इफेक्ट पड़ रहा है, क्या बोल रहे हैं आपके बारे में लोग। जरा बाकी बाकी इस वीडियो के माध्यम से आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है वो।